चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे ताजा वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को दबाएं अब यहाँ पर दूसरा एक सिध्धान बताता हूँ अभी यहाँ पर तुम्हें एक चीज समझ में आई होगी कि अमेरिका में कुछ अच्छा या बुरा होगा तो उसका इंपक्ट ना बागी कंट्री पे भी होगा तो COVID से शुरू करते हैं समझाने के लिए तो COVID एक ऐसा event था जो दुनिया के लिए बहुत बुरा event मना जा सकता है क्योंकि दुनिया ने अपने प्यारे लोगों को खोया है, अपने रिष्टेदारों को खोया है, सगे संबंध्यों को खोया है, आस पडोसियों को खोया है, इतने सारे लोगों को खोने के बाद सिरफ एक चीज समझ में आते हैं कि यह चीज नहीं होने चाहिए थी, कोई बुर को रोका जा सकता था नहीं रोका जा सकता था पता है क्यों नहीं रोका जा सकता था क्योंकि दुनिया ग्लोबल हो चुकि आज के टाइम पर आज के टाइम पर आप यह नहीं सोच सकते हैं कि जो आपकी कंट्री में चीज़े बन रही है वो दूसरी कंट्री में नहीं जाएंग वो भी आपकी country में बेखी और खरीदी जाती है उसके पीछे सबसे बड़ा कारण ही globalization तो जो आपकी परेशानी नहीं है यानि covid वो आपकी country में ना हो ऐसा तो हो इनी सकता तो दुनिया में कोई भी अच्छी या बुरी चीज कभी भी घटित होती है तो वो उस country में नहीं होती बलकि 197 countries में एक साथ होती है क्योंकि हम global बन चुके हैं मेरी बात समझ भारिये तो अभी अमेरिका में कुछ अच्छा या बुरा होगा उसका impact हमारी country पर आएगा नहीं आएगा समझ भारिये मेरी बात यही reason है कि हम को जब research करनी होती है तो global research से शुरू करते हैं क्योंकि दुनिया की किसी भी country में अगर बंफटा, especially बड़ी country में तो उसका धमाका यहां भी सुनाई देगा यह मान लेना, क्योंकि दुनिया एक परिवार है यह अब मैं तुम्हें एक rule दे रहा हूँ जिसमें तुम्हें analysis जिस आस्पेक्ट से करनी है कि दुनिया एक परिवार है उस परिवार के दो तरह के सदस्या है एक वो जो अच्छे important सदस्या है देखो एक परिवार में होता है 10 बच्चे हैं मान लो 10 लोग एक परिवार में है तो एक न एक तो नलायक निकलेगा न 10 के 10 तो लायक नहीं हो सकते majority of परिवार तो यही देखा जाता है और 10 के 10 नलायक भी नहीं हो सकते एक तो अच्छा मिलेगा अब समझो एक नलायक बच्चे से parents क्या उम्मीद करते हैं कि यह कुछ नहीं भी करेगा पर सभी important नहीं है हमारे बहुत सारे पड़ोसी देश हैं नाम नहीं लूँगा किसी भी particular का आप सब जानते ही हैं बहुत सारे लायक हैं बहुत सारे नलायक हैं तो जो नलायक हैं वहाँ तो रोज कुछ नो कुछ गटना है हो रही है क्या दुनिया में किसी को कोई फरक पड़ रहा है नहीं पर अमेरिका जैसा इंडिया जैसा लायक जो बेटा है चाइना को भी मैं लायक बोलता हूं क्योंकि देखो बहुत आगे निकल गए हैं development में तो यहाँ पर अगर कुछ इन के साथ परेशानी होगी इन लायक कंट्रीज के साथ कोई परेशानी होगी तो दुनिया पर उसका असर देखा जाएगा देखा जाएगा ना यही global research है तो global research कहती है कि उन countries को सबसे पहले तो refine कर लो जो दुनिया में अच्छी चीज़ों के लिए जाने जाते है जैसे आपको मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ एक example से दुनिया की सबसे बड़ी economy अमेरिका है और भारत में एक सबसे one of सबसे बड़ा sector है IT जिसमें 46 लाख लोग काम करते हैं यह एक data बोलता है मैं नहीं बोलता इसे 46 को मैं 50 करके बोलता हूँ किसी particular sector के द्वारा sorry country के द्वारा और जिसके नाम है अमेरिका तो अगर अमेरिका में कुछ हुआ तो यह 50 लाख लोग direct groups impact होंगे मान लेते हैं कि अमेरिका का business अच्छा नहीं चल रहा उसकी economy अच्छा नहीं कर रही है तो उसके sectors कैसे अच्छा करेंगे नहीं करेंगे जब sector अच्छा नहीं करेंगे तो वहाँ से काम कैसे मिलेगा हम लोगों को जब काम नहीं मिलेगा तो IT में कितने लोगों की नौकरी आ जाएंगे आप समझ सकते हो आप impact हो गए directly ली तो आप कैसे बोल सकते हो कि दूसरी country में कुछ हो रहा है तो वो उसकी परिशानी है हमारी नहीं है हमारी भी परिशानी है क्योंकि दुनिया में यह जो countrys है यह क्या है एक परिवार तो यहां पर formula 7 में आ रहा है जो important countries है उनको weightage देनी है जो important नहीं है उनको दरकिनार करना है तो अब कई लोगों का मेर से सवाल होता है कि सर इस particular country में यह परिशानी आ गई मार्केट पर क्या impact पड़ेगा कि अगर country important है तो फरक पड़ेगा पर अगर country ऐसी है जिसका दुनिया में कोई contribution ही नहीं अच्छे कामों में उसमें कुछ भी होता रहा है क्या ही फरक पड़ेगा समझ में आरी है मरी बात यह मैंने आपको सूत्र बताया तो ग्लोबल research अब बात करते हैं करने हैं हमें तो कैसे करेंगे तो global research में देखो हमें बहुत चोटे सी चीज है कि हमको यह देखना है कि भाई कौन सी country important है तो सबसे पहली चीज तो अमेरिका important country है दूसरा एक zone के अब यहां पर समझने की बात है कि हमारे लिए अब यह तरह से zone बन गया एक American market हो गया यूरोप में तीन मार्केट आती है जो भी में बताता हूं और एशिया में वैसे तो मार्केट हैं पर हमें सिर्फ 4 देखने जो important है तो अब इसके लिए एक चीज समझ लेना कि हमारे टाइम जोन में बहुत ज्यादा variation है अब अमेरिका का मार्केट टेक्निकली अगर आप देखोगे तो रात को डेड़ से ढ़ाई बजे सरदी और गर्मी का टाइम अलग हो जाता है तो मैं इसे डेड़ बजे माल लेता हूं और यह एम है पीम लिख दिया मैं ठीक है अब भी माल लेते हैं दो बजे अगर मार्केट अमेरिका का बंद हो रहा है ठीक है तो हमारे यहां तो सुबह हो रही है और योरोप में एक अलग टाइम हो रहा है अब अमेरिका की मार्केट यहां पर बंद होती है और योरोपियन मार्केट हमारे टाइम के हिसाब से डेड़ बजे ओपन हो रही है तो इन नोनों में तो कोई मैची नहीं है जब यह खुलता है तो यह बंदो बंदोने का तो सभसे पहले मार्किट हमारी कुलती ये चलती है च Алबब इन समझमाएं चाहता हूँ इस लिए एक example दूँगा जाकि आप connect कर पाएं तो ऐसा सोचो कि तुम द्वार का में किसी society को जानते हो XYZ को society है और उस society में high class security है वहाँ पर किसी तरह की कोई चोर एंटर नहीं कर सकता पर वहाँ पर एक बड़ी robbery हो जाती है मान लो भगवान ना करे ऐसा कभी हो सिर्फ हम समझने के लिए example ले रहे हैं और यह मैं दूआर का ही क्यों बोल रहा हूँ तो हम बात करते हैं दुनिया में एक ऐसी society है जो बहुत high class society है high security वहाँ पर रहती है कोई चोरी नहीं हो सकती वहाँ पर एक घर में किसी चोर को पता चल गया कि 100 करोड रुपे रखे हुआ है या 100 करोड डॉलर रखे हुआ है या 100 करोड का हीरा रखा हुआ है तो वह चोर जो है high class चोर उसको चुरा लेता है अब मेरी बात समझ नहीं कोशिश करना अब आपका जो घर है वह पांच किलो मीटर दूर है पर है उस society में ही क्योंकि बड़ी बड़ी society हैं तो किलो मीटर में बनती है अब एक कौने में चोरी हुई है और दूसरे कौने में डर है कि यार हो कैसे गया ऐसा तो कभी नहीं हुआ उस डर को फील कर पा रहे हो कर पा रहे हो ना चार दिन तक हर society का मेंबर उस society का मेंबर भी और आसपस वाली society सो नहीं पाएगा कोई रात को यह सोच के यार यह तो इतिनी प्रोटेक्टेट सुसाइटी थी हाई टेक सुसाइटी थी यहां पर चोरी कैसे हो सकती है तो दुनिया में डर ऐसे ट्रैवल करता है जैसे सुसाइटी में ट्रैवल तो हमारे लिए रात है पर अब इसके बाद न अमेरिकन मार्केट अमेरिकन मार्केट जब बंद होगी तो एशियन मार्केट सुबह छे बज़े खुल जाएगी तो सबसे पहला इंपक्ट अच्छा या बुरा मानलो अगर डाव जोन्स 100.500.1000 बढ़के बंद हुआ है तो य मार्केट खुलेगी एशियन मार्केट तो एशियन मार्केट कैसी खुलती है कि इस बात पर निर्वर करता है अमेरिकन मार्केट पर और अमेरिकन मार्केट पर इसलिए करता है क्योंकि अभी तो एक सूत्र दिया दुनिया एक परिवार है परिवार का कोई भी सदस्य है बन्मारिया तो टेका अब यह जो एसियान मार्get है इसमें b flats थारां की मार्केट अब एसियां रही है और каждown मार्केट के सबन्स होने का तो रिम पन अब जैसे ही ईंडिया में आदा सेशन कंप्लीट हो जाएगा time आ जाएगा European market के खुलने का तो अब ये जो Asian market है ये 1000.2 पर होने पर Dow Jones के क्या हो रही है Green level में काम कर रही है Green zone में काम कर रही है सभी Asian market positive काम कर रही है तो अब इसका positive impact कहाँ पर आएगा तो European market भी positively काम करेगी तो market के जो sentiment है वो तुम्हे global research से पता चलते हैं जो तरीका भी मैंने तुम्हें बताया अगर US में कुछ अच्छा बुरा होगा तो Asian पर भी उसका impact आएगा European पर भी impact आएगा और अगर European में कुछ अच्छा बुरा हुआ तो Asian पर भी आएगा इस पर भी आएगा मेरी बास में आ रही है अब मैं एक स्टोरी से तुम्हें ये बात प्रूव करके बताता हूँ तो ये कैसे काम करता समझ में आ रहा है अब ध्यान से समझना एक crisis थी दुनिया में जिसका नाम था सब प्राइम जो हुई 2008 में इसे housing crisis के नाम से भी Lehman Brothers crisis के नाम से भी जाना जाता है अब ये 2008 में हुई पहले मैं समझाता हूँ कि ये सब प्राइम का मतलब क्या हो देखो जब घर लिया जाता है तो घर लेने के लिए अक्सर इंसान लोन का सारा लेता है major of cases में ऐसी होता है majority of cases ये कहता है कि बिना लोन के कोई घर लेता ही नहीं क्योंकि इतना बड़ा amount आप एक number में कैसे दिखाएंगे तो आपको लोन लेना पड़ेगा तो जब हम लोन लेते हैं home loan especially कि इसको एक करोड का लोन दिया जाना चाहिए या पचास लाग का ये bank decide करेगा based on your civil score अब समस्या ये आजाती है कि जब किसी भी बंदे का जो earning capacity है वो कम है और loan उसको ज़ादा दे दिया जाए तो ये तो under eligibility loan हुआ न कि bank की start guard से किसी इंसान को जो कम loan deserve करता है उसको ज़ादा loan दिया जाए इसी को subprime loan बोलता है तो subprime loan क्या होता है आपकी eligibility से ज़ादा आपको loan दिया जाए अब एक बात सोचिए कि अगर किसी की earning capacity एक लाग है और repaying capacity सिरफ 10,000 है और उसको आप loan दे दो ज़ादा loan दे दो आप समझ पारे हो इसे मैं दुबारा से बोलता हूँ मान लेते हैं किसी की repayment जो capacity है वो एक लाग है कि repay वो एक लाग रुपे कर सकता है और उसको loan दे दी आपने दो लाग का तो क्या वो default करेगा नहीं करेगा करेगा ना इसी को हम क्या बोलेंगे subprime loan बोलेंगे तो subprime loan दिये जा रहे थे अमेरिका में क्योंकि घर वहाँ पे बहुत रफ्तार से बिकरे थे और एक दिन वही हुआ जिसका डर बहुत सारे लोगों को था bubble bust हुआ और bubble जब bust हुआ ना तो housing crash हो गए housing prices नीचे आ गए और जो loan था इसमें सबसे बड़े level पे involved, Lehman Brother वो बरबाद हो गया जब ये news market में आई कि Lehman Brother ने अपने आपको दिवालिया घोसित कर दिया है दुनिया के market नीचे थे, downfall आ गया था, lower circuit पे लगे हुए थे तो क्या हमारा market इससे बस सकता था नहीं, हमारे market में भी lower circuit लगा बट सबसे पहले कहां लगा अमेरिका में और वो news travel कैसे कर रही थी अमेरिका से, Asia, Asia से, Europe ऐसी तो travel करेगी जो अभी पढ़ाया तो इस तरहा से आप देखते हो कि global market एक दूसरे को impact करती है देखो आपको कभी भी ना दुनिया की परेशानी को इस तरहा से नहीं लेना कि ये दुनिया की आपकी नहीं है अगर दुनिया की काबिल country जिसका दुनिया में बहुत जादा एक तरह से बोल सकते हो अच्छे अच्छे कामों है तो वो country में कभी भी problem आएगी तो दुनिया की बाकी country भी problem face करेगी ये अटल सत्य है और इसी लिए हमें global research करनी पड़ती है मेरी बात समझ में आ रही है अब इसे कैसे किया जाता है वो समझाने की कोशिश करता हूँ तो इसके लिए हम money control पर जाते है जैसा आप जानते हो money control एक app है और यहाँ पर हम सीखेंगे कि भई किस तरह से ये हमें help करता है तो हम यहाँ पर money control टाइप कर देते है money control ये आ गया और money control पर ये global market आप देख पा रहे है global market indices देख पा रहे है तो global market indices हमें देख लिया and then आप देख रहे हो ये global market indices देख रहे हैं अब यहाँ पर dow jones s p 500 और nasdaq ये तीनों जो index है ना ये American market के index है जैसे हमारा nifty sunset bank nifty है ठीक उसी तरह से यहाँ पर तीन index major काम करते हैं जिसमें dow jones है s p 500 है और nasdaq है अब यहाँ पर आप देखोगे कि ये markets हमारे time zone के सबसे दो बज़े बंदोने वाली है इसके बाद market खुलने वाली है Asian market यानि ये जो आप देख रहे हो अब यहाँ पर ये जो निकई है ये जिपैन का market है जो सबसे पहले खुलेगा Hang Seng Hong Kong का market है स्ट्रेट टाइम्स आपका सिंगापूर का market है सिंगाप और शांगाई composite चाहिना का ठीक है अब यह यहाँ पर कॉस्ट पी सेट कॉंपोजिट जकार्ता ये बहुत छोटे छोटे markets है कोरिया ताइवान इस तरह से अब इनको हम करेंगे निगलेक्ट अबॉइड कर दे हमारे लिए इंपोर्टेंट है इंडियन मार्केट ये तो हमारे इंडेक्स है न निकई सम्हाओ चलो स्ट्रेट टाइम्स भी देख ले न Hang Seng Hong Kong का market अब आप बोलोगे सर Hong Kong तो छोटी सी कंट्री है पर उसका stock market हमारे stock market से बड़ा है यानि ये ध्यान दखो ये छोटी market नहीं है ये बहुत बड़ा market है ठीक है तो हमारा जैसे Nifty का market cap 4,00,00,00 करोड का है इनका भी छोटा नहीं है बहुत बड़ा market cap है अब तो हम इंसे आगे निकल गए है ठीक है पर ये भी छोटा market नहीं है ध्यान दखना और शांगाई अब देखो आजकल क्या होता है आजकल मैं शांगाई को देखने के लिए नहीं बोलता आपको उसके पीछे reason है कि इनका market पिछले 3 सालों में यहीं पर है दुनिया की market डबल हो गई ट्रिपल हो गई यह यहीं पर है इसके पीछे का reason समझते हो चाइना government का investment का जो strategy है या investment के जो laws हैं वो असान नहीं है चाइना market में investment करना आपके उपर है पर उस investment को निकाल के liquidate करना आप नहीं तय करते हो सरकार ने बहुत नहीं मना रखे तो इसलिए चाइना के market में आप नहीं investment तो आती नहीं है और जो पुरानी वाली है वो निकल नहीं सकती क्योंकि मर्जी है चाइना government की बहुत manipulation है इसलिए इसका index में आप avoid करता हूँ ठीक है पर ये जो चार index में आपको बता है जिसमें निकली है straight times है और हैंग सेंग है और शांगाई composite है तो इसमें ये importantly आपने देखने है अब यहाँ पर एक और चीज कि अगर American market positive note पे बंद हुआ है तो इसका positive impact पढ़ेगा न हमारे market पे अब देखिये ध्यान से देखियेगा ये American market आप देख पा रहे हो positive note पे बंद हुआ है तो आप एक और चीज देख पा रहे हो कि ये Indian market gap अब खुलने वाली है मंडे को अब ये जो हमारा gift nifty है न ये बताता है हमारे nifty futures के बारे में अगर market समझ लो रात को 8 वजे तुम research कर रहे हो अब ये 8 वजे वाली जो research है तुम्हें करनी है तो कल market कहां जा सकता है तुम्हें कैसे पता चलेगा तुम्हें ये gift nifty बताएगी कि कल market में क्या chances है market के खुलने के क्योंकि ये हमारा जो market है उसका future बताने का काम करता है gift nifty तो gift nifty और कुछ नहीं बलकि nifty का future है जो after market भी खुलता है और इसका impact दुनिया की market में जो development होता है उसके हिसाब से होता है तो आगर dow jones समझ लो positive है तो positive sentiment create होते हैं और वो travel करते हैं इंडिया में भी जिसका impact आपको gift nifty के तौर पर नजर आता है तो आप कई लोगों को सुनते होंगे जो बोलते हैं कल तो market 200 point उपर है और आप यह सोचते हैं कि यार इसे कैसे पता तो उसे इसलिए पता है क्योंकि gift nifty देख रहे हो तो अगर आप gift nifty देख रहे हैं तो आप बोलोगो यार सर को कैसे पता सर को इसलिए पता है क्योंकि gift nifty देख रहे हैं और वो साफ साफ बता रहे हैं कि जो हमारा nifty का future है वो 75 point उपर है और यह 75 point उपर क्यों है क्योंकि Dow Jones positive बंदू है मेरी वासमन में आ रही है तो यह research का एक ऐसा part है जो आपको इस तरह से करना होता है अब आपने कई बार देखा होगा कि हमें यह देखना है कि हमारा market कैसे खुलेगा तो आपने इसको देख लिया पर आपने यह देखना है कि American market कैसे खुलेगा ठीक है दो बज़े तो American market हमारे मानलो दुपैर के दो बज़ रहे हैं और American market बंद है क्योंकि वो तो रात को 8 बज़े खुलेगा तो आपको कैसे पता चलेगा आज American market कैसा खुलेगा तो जैसा हमारा ये gift nifty दिखा रहा है न आपको इसी तरह से Dow Jones का future आपको दिखा रहा होगा अब बहुत बारी साड़े तीन बज़े कई लोग सवाल पूछते हैं सर मार्केट में मार्केट उपर जाएगा कल की नीचे जाएगा अरे भाई मुझसे मत पूछो तुम डाव जोन्स के future को देखो अगर डाव जोन अगर होने वाला है तो उस चीज को identify कर लो और अगर ऐसा नहीं होने वाला और अमेरिकन मार्केट कल तेजी में रहेगा तो अगले दिन के लिए बाई साइट का trade बनता है ना हमारा मार्केट में तो इस तरह से आप decide कर लो कि अगले दिन मार्केट में आपको बाई करके जाना है या नहीं जाना अमेरिका का डाव फ्यूचर देख लो और अमेरिका का डाव फ्यूचर यह इंडिकेशन तुम्हें दे देगा तो मेरी बात संद में आ रही है रिसर्च कैसे की जाती चलते ही रहेंगे न तो आप देखो दुनिया की सारी मार्केट देखो पॉजिटिव है न तो यह सूत्र रियाद रखना दुनिया एक परिवार ठीक है तो इस तरह से सभी मार्केट एक सा behavior करती है अब इसका एक exception भी है ध्यान दखो exception यह है कि अगर दुनिया की मार्केट में कोई major event है जो आपके यहां पर नहीं है तो दुनिया की मार्केट रुपे की लट्री लग जाए और तुम्हारे 800 रुपे खो जाएं तो न्यूटरल हो गए तुम खुश नहीं होगे दुखी भी तो नहीं होगे अरिवास अन में पर अगर तुम्हारी 10,000 की लट्री लग जाए और 1000 रुपे गिर जाए तो तुम खुशी होगे क्योंकि event ब में आपका जो research है उसको करने का तरीका change हो जाएगा I hope आप सबको एची सवन में आ रही है मेरा नाम है अतल मैं एक नामी hotel में manager के तौर पर job करता था मार्च 2020 में lockdown के दौरान मेरी job चली गई उसके बाद मुझे घर चलाने और बच्चों के भविश्य की चिंता होने लगी फिर मैंने share market के field में online कुछ करने का plan किया लेकिन मुझे share market का ABCD भी नहीं आता था फिर मैं एक ऐसे platform को खोजने लगा जो मुझे घर बैठे सही और सरल भाशा में share market में trading करना सिखा सके तभी मुझे मिला NIFM का online education platform www.online.nifm.com NIFM के online education platform पर बहुत से ऐसे course थे जिनसे मैं अपने stock market में investment और trading के सपनों को पूरा कर सकता था जैसे की stock market trading beginners course, NIFM certified smart investor course, advanced level smart investor course, technical analysis course, fundamental analysis course, options trading strategies, research analyst certificate course, diploma in financial market course और ना जाने ऐसे बहुत से course उपलब्ध है फिर मैंने www.online.nifm.com की site पर जाकर NIFM का NIFM certified smart investor course को online purchase किया जिसको सीखने के बाद मैंने जाना की share market से पैसा कमाना कितना आसान है बस आपको एक सही platform की जरूरत है जो है www.online.nifm.com NIFM के online platform की वज़े से मैंने lockdown के दोरान share market से अच्छी income भी generate की thanks NIFM जिसकी वज़े से आज मैं एक hotel manager से professional trader बन पाया call 8588-68475 और visit www.online.nifm.com कि कि क्ईची और शोर्टर ठाद मैंने जूर्टर ठाद मैंने जिसके अच्छी है